नमस्कार साथियों, मेरे YouTube चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, विद्यालयों में अब जल्द ही अकादमिक कार्यक्रम का निरीक्षण होने वाला है और इसके साथ साथ supportive supervision भी होने वाला है। तो आज की इस वीडियो में हम कुछ पॉइंटों को जानेंगे कि आपके निरीक्षण के समय आपको किन किन बिंदुओं को तैयार रखना होगा। आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ बिंदु बताऊंगा जो आपको एक डायरी में नोट करने हैं, जिससे कि कोई भी निरीक्षणकर्ता आपके विद्यालय में आता है तो आप जल्दी जल्दी उनको ये सब बता सकें। साथियों, वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, अगर आप चाहते हैं इस तरह की informative video आपको एक प्लेटफार्म पर मिले तो उसके लिए मैंने informative video WhatsApp group और informative video टेलीग्राम ग्रुप बनाए हुए हैं। आप चाहें तो मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। ग्रुप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिस पे क्लिक करके आप मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। तो चलिए जानते हैं कौन-कौन से पॉइंट आपको नोट करने हैं। देखिए, ये परफॉर्मा है अकादमिक supervision का। इसमें सबसे पहले आपके डिस्ट्रिक्ट नेम होंगे, ब्लॉक नेम होगा, ये तो आपका पहले से होगा, स्कूल नेम, ये तो आपको पहले यूडाइस कोड आपको पता रखना है कि आपके विद्यालय का यूडाइस कोड क्या है, मोबाइल नंबर, इंस्पेक्शन ऑफिसर का नाम होगा और इंस्पेक्शन डेट 6 मार्च 2021। इस तरह से निरीक्षण होगा। तो इसमें आपको क्या-क्या बिंदु आपको याद रखने हैं। पहला बिंदु है, चाहे तो आप इन बिंदु या तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या इन बिंदुओं को आप एक डायरी में नोट करके तैयार रखिए। पहला पॉइंट है हमारा, क्या विद्यालय में शुद्ध एवं सुरक्षित पेयजल की व्यवस्था उपलब्ध है? या तो आपके पास हाँ होगा या नहीं होगा, तो जो आपको अच्छा लगे वो दे दीजिए। उसके बाद, क्या विद्यालय में बालकों हेतु क्रियाशील शौचालय उपलब्ध है? हाँ या नहीं। क्या विद्यालय में बालिकाओं हेतु क्रियाशील शौचालय उपलब्ध है? हाँ या नहीं। नंबर चार, क्या विद्यालय में शौचालय या मूत्रालय में नल जल की पूर्ति की उचित व्यवस्था है? हाँ या नहीं। क्या विद्यालय में शौचालय या मूत्रालय में टाइल्स की व्यवस्था है? हाँ या नहीं। ये आपको सब देना है। उसके बाद, क्या विद्यालय में दिव्यांग सुलभ शौचालय की उचित व्यवस्था है? या तो आपके यहाँ है वरना नहीं, जो आपको देना है वो आप इन पॉइंटों को तैयार रखिए। क्या विद्यालय में मल्टीपल हैंड वॉशिंग यूनिट की व्यवस्था उपलब्ध है? हाँ या नहीं। क्या विद्यालय में रसोई घर की व्यवस्था उपलब्ध है? हाँ या नहीं। क्या विद्यालय के कक्षा कक्ष में फर्श पर टाइलीकरण हुआ है? हाँ या नहीं। क्या विद्यालय में कक्षा कक्ष ब्लैक बोर्ड का उपयोग किया जाता है? यदि नहीं तो कारण बताना है, वैसे इसको आपको हाँ ही देना है। उसके बाद 11 नंबर पॉइंट है, क्या विद्यालय में समुचित रंगाई पुताई होती है? हाँ या नहीं। क्या विद्यालय परिसर में दिव्यांग सुलभ रैंप व रेलिंग की उचित व्यवस्था है? हाँ या नहीं, ये आपको देना है। क्या विद्यालय के कक्षा कक्ष में उपयुक्त वायरिंग या उपकरण उपलब्ध है? हाँ या नहीं। क्या विद्यालय में नियमानुसार विद्युत संयोजन का कार्य हुआ है? हाँ या नहीं।
क्या विद्यालय में, क्या विद्यालय की इंफ्रास्ट्रक्चर की स्थिति संतोषजनक है? अगर आपकी संतोषजनक है तो आप हाँ देंगे, वरना आप ना देंगे। उसके बाद सोलह नंबर पर है, क्या विद्यालय में किचन सेट निर्मित है, हाँ या नहीं। भोजन पकाने का स्थान, इसमें आपको देना है कौन सा स्थान है। विद्यालय में कंपोजिट ग्रांट में दी गई धनराशि का उपयोग, यानी 2019-20 में कितनी कंपोजिट ग्रांट आपकी आई, 2020-21 में कितनी कंपोजिट ग्रांट आपकी आई, इसका आपको उपभोग देना है। क्या विद्यालय के प्रधानाध्यापक या अध्यापक द्वारा ऑपरेशन कायाकल्प में प्रधान, ग्राम प्रधान के सहयोग की बात कही गई है? या तो आप हाँ देंगे, अगर आपको सहयोग मिल रहा है तो आप इसका हाँ दीजिए, वरना आप इसका उत्तर ना दीजिए। तो ये तो आपकी भौतिक स्थिति की इस तरह से निरीक्षण किया जाएगा, इन पॉइंटों को आप नोट कर लीजिए। उसके बाद आता है मध्याह्न भोजन से संबंधित। क्या विद्यालय के सभी छात्र छात्राओं को मध्याह्न भोजन उचित व्यवस्था के साथ परोसा जाता है? तो ये भी आपको हाँ ही देना है। उसके बाद नेक्स्ट है, क्या विद्यालय में भोजन निर्धारित मेनू के अनुसार बनाया जा रहा है, हाँ या नहीं। क्या विद्यालय के सभी छात्र छात्राओं को भोजन, मध्याह्न भोजन निर्मा निर्धारित मात्रा में दिया जा रहा है? तो ये भी आपको हाँ ही देना है। क्या विद्यालय के सभी छात्र छात्राओं को प्रत्येक सोमवार को फल का वितरण किया जा रहा है, हाँ या नहीं। क्या विद्यालय के सभी छात्र छात्राओं को प्रत्येक बुधवार को दूध का वितरण किया जा रहा है, हाँ या नहीं। मध्याह्न भोजन पंजिका में दर्ज कुल छात्र छात्राओं की संख्या, इसमें आपको छात्र छात्राओं की संख्या देनी है, उसका फोटो भी खींचेगा आपका। मध्याह्न भोजन ग्रहण करने वाले कुल छात्र छात्राओं की संख्या, यदि छात्र छात्राएं उपलब्ध नहीं है तो पंजिका की फोटो लें, ये फोटो भी आपको देनी है। गत पिछले तीन दिवस में मध्याह्न भोजन करने वाले कुल छात्र कितने कितने हैं वो आपको देना है। क्या रसोइया का मानदेय भुगतान किया जा रहा है, हाँ या नहीं। विद्यालय में भोजन पकाने का माध्यम क्या है आपका, वो आपको देना है। क्या विद्यालय में परिवर्तन लागत की आवश्यकता है, हाँ या नहीं। क्या विद्यालय में पर्याप्त मात्रा में खाद्यान्न उपलब्ध है, हाँ या नहीं। ये भी पॉइंट है जो आपको प्रधान अध्यापक को देने हैं। अब मेन जो हमारा है वो है supportive supervision एवं अकादमिक कार्यक्रम का क्रियान्वयन, इसमें आपको ध्यान देना है। विद्यालय में तैनात शिक्षकों की संख्या प्राइमरी में शिक्षा मित्र, उच्च प्राथमिक में अनुदेशक कितने उपस्थित हैं वो आपको देना है। पहला प्रधानाध्यापक का कॉलम है, दूसरा आपका सहायक अध्यापक कॉलम है, तीसरा आपका शिक्षा मित्र और अनुदेशक का कॉलम है। अनुपस्थित शिक्षकों की संख्या यदि अनुपस्थित हैं तो इसमें उसमें संख्या लिखनी है, और अगर अनुपस्थित हैं तो अनुपस्थित की संख्या में अवकाश प्रार्थना पत्र उपलब्ध है या नहीं, यानी जो स्क्रीनशॉट दिया जाता है वो आपको देखना है। विद्यालय में छात्र छात्राओं के नामांकन की संख्या, कितने छात्र छात्रा हैं, और नामांकन के सापेक्ष उपस्थिति की संख्या, कितने बच्चे नामांकन के सापेक्ष आपके विद्यालय में उपस्थित हैं।
उसके बाद तीसरा प्रश्न है आपका, मिशन प्रेरणा तालिका के अंतर्गत बच्चों के लर्निंग आउटकम की अधावधिक मॉनिटरिंग हो रही है या नहीं हो रही है। तो इसमें मैं आपको एक बात बताना चाहूंगा, अभी आपको मिशन प्रेरणा की जो तालिका है, प्रेरणा तालिका, वो आपको नहीं भरनी, लेकिन ऐसा भी नहीं है आपको कुछ नहीं करना है, आपको उसके जैसी एक रफ कापी में बनानी है, क्योंकि हमारे यहाँ भी ये supervision हो चुका है तो उन्होंने ये बताया कि रफ कापी में ऐसी ही आप एक बनाकर उसमें काम कीजिए, जो आपको मिली हुई है उनमें अभी आपको काम नहीं करना है। तो इसमें हाँ या नहीं लिखा जाएगा। उसके बाद क्या शिक्षक पढ़ाने के लिए शिक्षण योजना का उपयोग कर रहे हैं, हाँ या नहीं। क्या अध्यापक दीक्षा ऐप का नियमित उपयोग कर रहे हैं, हाँ या नहीं। क्या विद्यालय के अध्यापकों द्वारा बच्चों में भाषा व गणित की गहरी और बुनियादी समझ विकसित करने हेतु आधारशिला हस्तपुस्तिका का उपयोग किया जाता है, हाँ या नहीं, ये इसमें आपको लिखना है। क्या विद्यालय के प्रथम कालांश में रेमेडियल कक्षा संचालित की जा रही है और रेमेडियल कक्षा में ध्यानाकर्षण मॉड्यूल का उपयोग किया जा रहा है या नहीं किया जा रहा है, इसमें आपके बच्चों की कार्यपुस्तिका से ज्ञात करेंगे, तो इसमें भी आपको ध्यान देना है। उसके बाद नाइन पॉइंट है, एट पॉइंट है हमारा, क्या बच्चों को रिपोर्ट कार्ड प्रेषित किए गए हैं, हाँ या नहीं। क्या विद्यालय में पुस्तकालय क्रियाशील है, आप अपने विद्यालय में पुस्तकालय को क्रियाशील जरूर बना लीजिए, एक रस्सी बांधकर उसमें पुस्तकों को रख लीजिए। उसके बाद प्रश्न नंबर आपका टेन है, क्या शिक्षकों द्वारा एआरपी एसआरजी से उपयुक्त फीडबैक या सहयोग की बात की गई है, तो इसमें भी आपको हाँ या ना लिखना है। क्या सभी छात्र छात्राओं को विषयवार पाठ्यपुस्तक का वितरण मानक के अनुसार किया जा रहा है या किया जा चुका है, हाँ या नहीं। क्या सभी छात्र छात्राओं को स्कूल यूनिफॉर्म, बैग, जूता, मोजा का वितरण मानक के अनुसार किया जा रहा है या नहीं। तो ये सभी पॉइंट आपको एक डायरी में लिखकर नोट करने हैं। तो साथियों यही पॉइंट थे जो आपके अकादमिक supervision में काम आएंगे। तो साथियों आज की वीडियो में इतना ही। आपको ये वीडियो कैसी लगी? अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और वीडियो पे कमेंट्स कीजिए। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। धन्यवाद।